Hello everyone, welcome to all of you. This is Anju Maurya और आज के इस बेहतरीन टॉपिक में हम आपको बताएंगे फ्लावर की सिमेट्री के बारे में। Symmetry of flower एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। देखिए, लगभग हर वीडियो में हम कहते हैं कि यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो उसका वो सच्चाई है कहीं ना कहीं, क्योंकि हम वीडियो उन्हीं टॉपिक पर बनाते हैं जो बिल्कुल आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट है। देखिए, फ्लावर की सिमेट्री तीन तरीके की होती है, हमने सामने लिखा हुआ है Actinomorphic, Zygomorphic और Asymmetrical फ्लावर। Actinomorphic, Zygomorphic और Asymmetrical फ्लावर। Actinomorphic को जनरली हम रेडियल सिमेट्री कह देते हैं, Zygomorphic को हम बाइलेटरल सिमेट्री कह देते हैं और Asymmetrical Asymmetrical है। जैसे अगर हम एनिमल किंगडम के अंतर्गत देखें तो पोरीफेरा फाइलम Asymmetrical है, उसमें किसी भी तरीके का सिमेट्री नहीं होता। सिमेट्री का मतलब ये होता है कि देखिए, Asymmetrical का मतलब है कि बॉडी को किसी भी प्लेन से इक्वल हाफ में कन्वर्ट नहीं किया जा सकता या कट नहीं किया जा सकता। तो पोरीफेरा जो है वो Asymmetrical है, स्पंजेस Asymmetrical होते हैं। इसी तरीके से Asymmetrical फ्लावर का मतलब होता है ऐसे फ्लावर जिनको आप किसी भी प्लेन से इक्वल हाफ में ना कट कर पाए, इसको हम Asymmetrical कहते हैं। जैसे कैना, यहाँ पे जो कैना है वो Asymmetrical है। Actinomorphic या रेडियल सिमेट्री का मतलब होता है flower can be cut into equal halves by many plane, ठीक है, फ्रॉम मेनी प्लेन्स लिख लीजिए। तो flower can be cut into equal halves by many plane या फ्रॉम मेनी प्लेन्स, इसको हम Actinomorphic या रेडियल सिमेट्री कहते हैं। जनरली इसका हम सिंबल इस तरीके से डिनोट करते हैं। Zygomorphic का मतलब बाइलेटरल सिमेट्री। जैसे बाइलेटरल सिमेट्री अगर आप देखिए, अगर हम प्लांट की एनिमल किंगडम की बात करें तो एनिमल किंगडम में रेडियल सिमेट्री कहाँ देखने मिलता है, तो हमें सिलेंट्रेटा में देखने मिलता है, टीनोफोरा में बाई रेडियल सिमेट्री होता है, इकाइनोडर्मेटा के अडल्ट में देखने मिलता है रेडियल सिमेट्री। बाइलेटरल सिमेट्री पहली बार प्लेटीहेलमिन्थीस से स्टार्ट हो जाता है और इकाइनोडर्मेटा छोड़ के बाइलेटरल सिमेट्री चला जाता है ना। तो सब में from you can say Platyhelminthes से पहली बार बाइलेटरल सिमेट्री देखने को मिलता है। लेकिन यहाँ पे फ्लावर बाइलेटरल क्या है, जिनको आप एक प्लेन से इक्वल हाफ में कट कर सके उनको हम बाइलेटरल सिमेट्री के नाम से जानते हैं, Zygomorphic. तो ये है। अब इनके एग्जाम्पल हम लोग देख लेते हैं। तो इनके एग्जाम्पल में हम Brassicaceae, Malvaceae, Liliaceae, Solanaceae, disc floret. Sunflower में जो कंपोजिटी में डिस्क फ्लोरेट होता है, यहाँ पे Leguminosae, ray floret, candy tuft है ना, और यहाँ पे कैना। कैसे याद रखेंगे, एक ट्रिक है, बस एक ट्रिक याद रखना, एक्टिव मास्टर चिंटू लाल, है ना। Active master Chintu Lal brings, है ना, या ऐसे लिखिए, ऐसे लिख लीजिए, active master Chintu Lal brings superiority. Superiority मतलब ये इतने अच्छे मास्टर हैं चिंटू लाल जी, वो सुपीरियॉरिटी लाते हैं बच्चों में, ठीक है। तो एक्टिव से Actinomorphic, हमने सुपीरियॉरिटी यहाँ से, क्योंकि ये सुपीरियर ओवरी का भी एग्जाम्पल है, ये सुपीरियर ओवरी का भी एग्जाम्पल है। मास्टर, मास्टर मतलब मस्टर्ड, मस्टर्ड मतलब ब्रेसिकेसी, चिंटू मतलब चाइना रोज, चाइना रोज मतलब आपका मालवेसी, लाल मतलब लिलिएसी, ब्रिंग्स मतलब ब्रिंजल, ब्रिंजल मतलब सोलेनेसी। तो इसको आप ऐसे याद रख सकते हो, active master Chintu Lal brings superiority. तो ब्रेसिकेसी, मालवेसी, ठीक है, Liliaceae, Solanaceae and disc floret. यहाँ Leguminosae, ray floret, candy tuft, Brassicaceae family का ही कैंडी टफ्ट है, लेकिन यहाँ पे Zygomorphic सिमेट्री पाई जाती है, ray floret of sunflower and Leguminosae. तो और यहाँ पे कहना है, तो I hope कि आपको ये बेहतर तरीके से समझ में आया होगा, Actinomorphic, Zygomorphic, Asymmetrical. आगे किसी वीडियो में बेहतरीन टॉपिक के साथ उपस्थित होंगे, तब तक के लिए आप लोग को bye bye, all the best. आप लोग नोट जरूर कर लीजिएगा, किसी भी स्टेट से है, बायोलॉजी सीखना चाहते हैं, entrance examination, TGT, PGT, LT, GIC, assistant professor, CUET examination, DSSSB, NVS, KVS, किसी भी तरीके से, तो आप हमारे कोर्स से जुड़ सकते हैं, मॉक टेस्ट सीरीज से जुड़ सकते हैं, बेहतर से बेहतर कंटेंट और मटेरियल आपको मिलेगा। ओके, बाय बाय सभी को, ऑल the best.